हेलो फ्रेंट्स विल्कम बैक टो माई चैनल जैसे कि आप सुब को बता है पारिश का मौसम तर शुरू हो चुका है इस मौसम में चाय की चुस्की और मसाले वाली चाय हो तो क्या बात है हाँ फ्रेंट्स में आज आपको पूर्फेक्ट मसाला चाय बनाना बताऊंगी और चाय का पूरा मसाले की आज रेसिपी बताने वाली हो बहुत ही आसान रेसिपी है सबको लगता है बहुत जंजट का काम है पर यह फटा फट से बन जाता है तो चलिए लेट्स स्टार्ट इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए पनसारी मिल जाएगी यहां मिने दो बड़ी ले लिए खो ब्लाइची ले लीजए इसमें हमें आतको यह बसाने बड़ी लेड़ी घतनाने ने के लटैंई लेना और ऋक्राइवलोद करने पर दोसे दो सिलस्टार काया के लिए तो हम थोड़ा सा सौंफ डालेंगे इससे मचाई का टेस्ट बहुत जाद अच्छा हो जाता है लॉंग ले लेंगे और यह सौंट ले लेंगे आप सौंट यह साबुत वाली ले सकते हैं या आपको सौंट का पाउडर मिले मार्केट में आप वो भी यूज़ कर सकते हैं मैं इस आपको सारे चीज़े ले लेने हैं इलाइची को आप क्या कर सकते हैं आप छिलके भी इसका मसाला बना सकते हैं या तो फिर आप यह छिलके की साथ ही डाइरेक्ली ग्राइंड कर सकते हैं तो मैं इसको डाइरेक्ली ग्राइंड करने वाली हूँ इस तरह से आप यहां ले ल तो यहां मैं मिक्स कर लेती हूँ अच्छी तरह से इसका पाउडर बना देंगे तो यहां मैंने साबुद सॉंट लिया था और इलाइची का भी छिलका नहीं निकाला है तो इस तरह से यह पीस के रेडी हुआ है तो चलिए अब फटा फट से दूसरा लौट भी पीस लेती तो अगर फ्रेंच आपको फाइन पाउडर चाहिए जैसे मार्केट में मिलता है उस तरह का पाउडर चाहिए तो आप सॉंट का पाउडर ले लिजे और जो इलाइची का छिलका है उसे भी आप निकाल दीजे तो आपको जो मार्केट जैसा चाई मसाला है न वही मिलेगा पर चाहिए तो इसका टेस्ट बहुत ज्ञादा बढ़ी आता है फ्रेंसे दो मिलेग यह भाइब जो यह साबद वाली करत में वहाँ जादा अच्छा हाथा है तो इस तरह से हमारा देखे डेखिए चैंड मसाला इनया है इसको पीस ना है और इपको इसको कर कर ना है कांच की बोटल में और ये जब तक फिनिश ना हो तब तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं कोई expiry date नहीं है इसकी बड़ ये इद्दम मश्चफरी होना चाहिए बोटल में भी बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए इस तरह से आप इसको बंद करके स्टोर करके रख सकते हैं बाहर ही फिर्ज में भी स्टोर करने की ज़रूरत नहीं है चाहिए में थोड़ा सा दालेंगे क्या मसाले वाली चाहिए बनके रेड़ी होगी फ्रेंज बिलीव में ये मसाला आपको बहुत जादा काम इन फैक्裡面 जब आपको कारा बनाना है तब ये मसाला काम आता है तो चलिए फता फत سے चाह बना पे बता बतादेती हूं मैंने यहां दूद लिया है मैं औल्वेज दूद में ही चाही बनाती हो मैं बिल्कुल भी पानी यूज नहीं करती हूं चाई पती डाल दी है चीनी डा चाहे में लेमन ग्रास ये सारी चीज़ अगर आप चाहे में डालते ना चाहे का स्वाध दुगना हो जाता है अधरक आपको डालना है डाली अधरवे सौर्ट तो अपने डाला ही है वर मुझे बहुत स्ट्रॉंग चाहे पसंद है तो मैं अधरक भी थोड़ा सा कूट के डाल बस अभी आपको इन चीज़ों को अच्छे तरह से उबाल लेना है और आपकी मसालेदार चाहे रेडी है बारिश का मौसम चल रहा हो और ऐसी चाहे अगर आपको कोई दे दे तो आपको मज़ा ही आ जाए और जहां करोना वाइरस चल रहा है फ्रेंड्स गरम गरम चीज़े तो हमें पीनी है आप इसको ये चाही के मसाले को पानी में भी उबाल के लेमन और हनी के साथ लेंगे तो ये काड़ा भी बन जाएगा तो इस तरह से देखिए हमारी चाही रेडी है चाही का मसाला भी बना दिया हमने और चाही भी बन गई है तो मैं अब जादा बात नहीं करूँगी कि नहीं तो मेरी चाई थंडी हो जाएगी मुझे इसका मज़ा लेना है तो आप भी इस मौनसून में इस तरह से आप चाई का मसाला घर पर ही बनाएं बाहर से मत लाइए बहुत ही आसान तरीके से आप घर में अद्दम फ्रेश चाई का मसाला बना सकते हैं और चा किजिए सब्सक्राइब किजिए मेरे चाल को तिल दान टेक केर बाइए